Hello everyone, welcome to my channel Doha Aroma. आज मैं आप लोग के साथ हैदराबाद की फेमस साइड डिश यानी कि mirchi ka salan recipe share कर रही हूँ, जो कि वहाँ पर बहुत ही ज़्यादा फेमस है और इसको बिरयानी के साथ साइड डिश के तौर पर सर्व किया जाता है। ये सच में बहुत ज़्यादा डिलीशियस होता है। जहाँ पर मैं रहती हूँ वहाँ पर भी हर रेस्टोरेंट में इसको बिरयानी के साथ दिया जाता है। इसको बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है और मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, तो मैंने सोचा क्यों ना इस रेसिपी को आपके साथ शेयर किया जाए। इसको आप बिरयानी के अलावा यानी कि प्लेन राइस, रोटी, नान के साथ भी खा सकते हैं। और जो इंग्रेडिएंट हैं वो आपके फ़ोन स्क्रीन पर आ रहे हैं, तो आप देख सकते हैं। यहाँ पर मैंने चार टेबल स्पून सीज़मे सीड यानी कि सफ़ेद तिल लिया है। चार टेबल स्पून मैंने यहाँ पर नारियल का बुरादा लिया है। अगर आपके पास खड़ा नारियल है तो आप उसको ले सकते हैं। चार टेबल स्पून ही मैंने यहाँ पर मूंगफली का दाना यानी कि पीनट लिया है। और एक मीडियम साइज़ की प्याज को स्लाइस करके थोड़े से तेल में तीस सेकंड के लिए फ्राई कर लिया ताकि उसका कच्चापन निकल सके। दूसरी तरफ मैंने हाफ़ टी स्पून यहाँ पर मेथी लिया है। एक चम्मच मैंने खड़ा धनिया, थोड़ा सा मंगरेल और एक चम्मच ही मैंने यहाँ पर ज़ीरा लिया है। साथ में मैंने बारह से पंद्रह हरी मिर्च लिया है, जिसको इस तरह से मैंने बीज से कट करके उसका बीज निकाल लिया है और कम से कम दो से तीन टेबल स्पून तेल में इसको एक मिनट के लिए फ्राई कर लिया है। आप चाहे तो इसके अलावा मोटी वाली जो हरी मिर्च आती है उसका भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मुझे ये छोटी वाली मिर्च पसंद है तो मैं इसका यूज़ करती हूँ। अब हम एक पैन लेंगे। पैन में प्याज को छोड़कर सारे ड्राई इंग्रेडिएंट इसमें ऐड कर देंगे और बिल्कुल धीमी आंच पर इसको एक मिनट के लिए हल्का सा सौते कर लेंगे। ध्यान रहे इसको ये जले नहीं, और आप चाहे तो इसको अलग-अलग भी फ्राई कर सकते हैं, लेकिन मैं इसको एक साथ फ्राई कर रही हूँ ताकि जल्दी से और आसानी हो सके। जब ये ठंडा हो जाएगा तो इसको हम एक जार में डालेंगे और उसमें उतना ही पानी ऐड करेंगे जितने में बिल्कुल महीन पीस सके। दूसरी तरफ मैंने एक पैन लिया है। पैन में मैंने तीन से चार टेबल स्पून ऑयल डाला है। आप ऑयल की क्वांटिटी को बढ़ा सकते हैं। ऑयल को गर्म होने दें। अब इसमें एक छोटी चम्मच ज़ीरा जाएगा और एक छोटा चम्मच इसमें सरसों का दाना जाएगा। गैस का फ्लेम मीडियम रखें। अब एक चम्मच मैं इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाल रही हूँ। इसकी रेसिपी मैंने शेयर की है, आप वहाँ पर देखिए। बकरीद आ रही है तो सच में ये बहुत ज़्यादा यूज़फुल और काम आने वाली चीज़ है।
तीस सेकेंड के लिए सौते करें इसको। उसके बाद जो पेस्ट मैंने बनाया था उसको भी डाल देंगे। अब जार में जो पेस्ट थोड़ा बहुत बचा होगा उसमें पानी डालकर मिक्स कर लीजिए और इसमें डाल दीजिए। अब इसको मिक्स कर लेंगे और ढककर दो मिनट के लिए मीडियम आंच पर पकने देंगे। दो मिनट के बाद अब इसको हल्का सा मिक्स करेंगे। उसके बाद कुछ मसाले ऐड करेंगे, जैसे कि हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। मिक्स कर लें। अब हम इसमें करी पत्ता थोड़ा सा ऐड करेंगे और साथ में ही इसमें आधा चम्मच नमक डालेंगे। नमक डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लें और गैस का फ्लेम लो टू मीडियम होना चाहिए। दो चम्मच इसमें दही डालेंगे। आप चाहे तो दही की जगह एक मीडियम साइज़ का टमाटर भी डाल सकते हैं। दही को भी अच्छे से मिक्स कर लें। उसके बाद इसको हम ढककर धीमी आंच पर 10 मिनट के लिए पकने देंगे और बीच-बीच में इसको चलाते रहेंगे। 10 मिनट हो चुका है और आप देख सकते हैं जो ऑयल था वो सरफेस पर आ चुका है। इसको हम हल्का सा मिक्स करेंगे। अब इस टाइम हम जो हरी मिर्च फ्राई किए थे उसको डाल देंगे। हरी मिर्च डालकर इसको मिक्स कर लें। अब हम इसमें एक चम्मच गरम मसाला डालेंगे। गरम मसाला डालने के बाद हम इसमें नमक और मिर्च टेस्ट कर लेंगे। अगर कम लगता है तो इस टाइम ही हम इसमें ऐड कर देंगे। तो मुझे यहाँ पर थोड़ा सा नमक कम लग रहा है तो मैं थोड़ा सा नमक डालूँगी। इसको मिक्स कर लेंगे और अब इसमें हम पानी डालेंगे। तो पानी हमें इतना ही डालना है ताकि जब हम दोबारा इसको पकाएं तो जो ग्रेवी है वो बहुत ज़्यादा थिक ना हो। तो मैंने यहाँ पर एक जो छोटा चाय का कप होता है उस कप से भरकर मैंने पानी डाला है। आप देख सकते हैं बस इतना ही पानी मैंने ऐड किया है कि ये ग्रेवी थोड़ी सी लिक्विड ही हो गई है। अब इसको हम दोबारा ढक कर 10 मिनट के लिए धीमी आंच पर पकने देंगे और बीच-बीच में चलाते रहेंगे। 10 मिनट हो चुका है और आप देख सकते हैं जो मिर्च का सालन है वो बनकर तैयार हो चुका है और ना तो बहुत ज़्यादा थिक हुआ है और ना बहुत ज़्यादा लिक्विड है। और इसको आप भी ट्राई कीजिए और अपना फीडबैक ज़रूर दीजिए। अब इसमें हम थोड़ा सा हरा धनिया गार्निश कर देंगे। इसको आप बिरयानी के साथ एक बार खा कर देखिए, सच में बहुत ज़्यादा डिलीशियस लगता है। और मैंने ये बहुत ही क्विक और इजी रेसिपी आपको बताई है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.